अगर मेडिसिन्स और हेल्थ से रिलेटेड आप इन्फॉर्मेशन चाहते हैं तो अभी सब्सक्राइब करें मेरे चैनल को knowledge 4 care. तो आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे Chitrak Haritaki avelaha के बारे में। इसके क्या फ़ायदे हैं, क्या नुकसान है, कैसे लेना है, ये सारी जानकारियाँ जो है आज के इस वीडियो में मैं आपको दूंगा। तो देखिए, ये जो Chitrak Haritaki avelaha है इसको बहुत सारी कंपनियां बनाती हैं, जैसे कि Dabur हो गई, baidyanath हो गई, Zandu हो गई, और भी कई सारी कंपनी इसको बनाती हैं। तो आप चाहें तो किसी भी कंपनी का खरीद सकते हो। अब इसको खरीदना कहाँ से होता है, तो देखिए जो भी आयुर्वेदिक मेडिकल स्टोर है वहाँ से खरीद सकते हो, या फिर आप इसको ऑनलाइन भी परचेज कर सकते हो। तो मैं नीचे लिंक दे दूंगा डिस्क्रिप्शन में, तो उधर से क्लिक करके आप इसको घर बैठे बैठे भी मंगा सकते हो और हो सकता है कि आपको डिस्काउंट भी मिल जाए। तो एक बार जो है नीचे डिस्क्रिप्शन में चेक कर लीजिएगा। अब ये जो Chitrak Haritaki है हंड्रेड परसेंट वेजिटेरियन है और कोई भी इसमें हार्मफुल केमिकल यूज़ नहीं हुआ है, मतलब सभी लोग इसको ले सकते हैं। अब हम बात करते हैं इंग्रेडिएंट के बारे में, इसमें क्या-क्या है। तो देखिए इसमें बहुत सारे इंग्रेडिएंट हैं, जैसे कि चित्रक, आंवला, गुडूची जिसको आप गिलोय बोलते हैं, तेजपत्र, दस मूल क्वाथ, त्रिकटु, बिल्वा, गोकसुरा। तो इस प्रकार से और भी इंग्रेडिएंट हैं जिससे ये जो है Chitrak Haritaki avelaha बनाया गया है। अब हम बात करते हैं इसके फ़ायदे के बारे में। तो देखिए सर्दी खांसी जुकाम, अगर आपको सर्दी खांसी जुकाम है और ठीक नहीं हो रहा है तो उस कंडीशन में आप इसको ले सकते हो। या फिर आपको एलर्जी है, अब एलर्जी के कारण भी ऐसा होता है कि सर्दी खांसी जुकाम हो जाता है, गला खराब हो जाता है, तो उस कंडीशन में आप इसको ज़रूर लें, आपको ज़रूर फ़ायदा मिलेगा। और कोई भी रेस्पिरेटरी प्रॉब्लम है तो उसमें आप ले सकते हो। अब जैसे कि asthma के पेशेंट हैं वो ले सकते हैं, सांस लेने में तकलीफ़ है, अंदर कफ हो गया है, कफ वाली खांसी है, तो इन सभी कंडीशन में आप इसको ज़रूर लेकर देखें। अब इसके अलावा साइनसाइटिस की प्रॉब्लम है या टीबी है आपको, तो उसमें ले सकते हैं। आप देखिए ये जो है आपके इम्यूनिटी सिस्टम को भी बूस्ट करता है, जिससे कि आपको ये जो सर्दी खांसी छोटी मोटी बीमारियां होती हैं ना, ये जल्दी जल्दी नहीं होती हैं, क्योंकि इसमें ऐसे ऐसे इंग्रेडिएंट हैं जिससे कि हमको काफ़ी फ़ायदे मिलते हैं हमारे हेल्थ में। अब देखिए इसके अलावा ये डाइजेस्टिव सिस्टम को भी इम्प्रूव करता है, हमारे डाइजेशन को सही करता है। अगर आपको गैस की प्रॉब्लम है, एसिडिटी की प्रॉब्लम है, पेट फूल जाता है, पेट फूलने की परेशानी है, कब्ज कॉन्स्टिपेशन की प्रॉब्लम है, तो उसमें भी काफ़ी फ़ायदेमंद होता है ये। इसके अलावा अगर पेट में कीड़े हो गए हैं, आंत में कीड़े हो गए हैं, तो उनको भी ये मारता है। इसके अलावा अगर आपका cholesterol ज़्यादा है तो उसको भी मेंटेन करता है, मतलब एलडीएल को कम करता है, जो कि होता है बैड cholesterol, जो कि हमारे हार्ट के लिए बेकार होता है। अब इसके अलावा कई लोगों में देखा है कि उनको भूख कम लगती है, तो कुछ हद तक ये भूख को भी बढ़ाता है Chitrak Haritaki avelaha. तो इधर मैंने इसके मेन मेन फ़ायदों के बारे में बता दिया है। अब हम बात करते हैं डोज के बारे में, कैसे इसको लेना होता है। तो देखिए तीन से छः ग्राम इसको लेना होता है। अब ये जो है आप एक दिन में दो बार तक ले सकते हैं, जैसे कि एक सुबह और शाम को ले लिया।
आप इसको कुछ भी खाने के बाद लें तो बेहतर रहेगा, चाहे नाश्ता करो या खाना खाओ, उसके आधे घंटे बाद आप इसको ले सकते हो। और इसको दूध के साथ लें, आप दूध के साथ लोगे तो आपको अच्छा रिजल्ट मिलेगा। अब देखिए इसको मेल फीमेल कोई भी ले सकते हैं और बच्चे भी ले सकते हैं, लेकिन एक बार डॉक्टर से सलाह कर लें क्योंकि बच्चे की उम्र पर भी डिपेंड करते हैं डोज। हालांकि बच्चों को एक से दो ग्राम दीजिए, एक दिन में दो बार तक दे सकते हैं। अब जो प्रेग्नेंट लेडी है तो प्रेग्नेंट लेडी को भी डॉक्टर से सलाह करके ही इस Chitrak Haritaki avaleha को लेना है। अब देखिए साइड इफेक्ट के बारे में बात करें तो साइड इफेक्ट इसका कुछ भी नहीं है, लेकिन फिर भी कुछ हेल्थ में इशू लगता है तो आप इसको लेना बंद कर दें। लेकिन जिनको डायबिटीज़ है ना वो ना लें, और लेना है तो डॉक्टर की सलाह से, जो शुगर के मरीज हैं। अब इधर पहले से कोई दूसरी मेडिसिन चल रही है जैसे कि एलोपैथी, होम्योपैथिक, आयुर्वेदिक, तो उसके साथ इसको ले सकते हैं या नहीं, तो बिल्कुल ले सकते हो, कोई प्रॉब्लम नहीं है। बस टाइम का डिफरेंस रखिएगा। मान लीजिए आपने एलोपैथी मेडिसिन अभी खाई तो दो घंटे बाद, तीन घंटे बाद आप इसको ले लें, कोई दिक्कत नहीं है। आप कब तक लेना होता है तो डिपेंड करता है आपकी प्रॉब्लम पर, आपकी बीमारी पर। आप इसको एक से तीन महीने तक भी लेकर देख सकते हैं बेस्ट रिजल्ट के लिए। अब रिजल्ट कब तक देखने को मिलेगा तो देखिए पंद्रह दिनों से लेके तीस दिन के अंदर आपको अच्छा खासा रिजल्ट या कुछ ना कुछ रिजल्ट जरूर मिलेगा इस Chitrak Haritaki avaleha का। अब इधर मैं कुछ एडवाइस देना चाहूँगा, अगर आप ये लेते हो तो आपको अल्कोहल नहीं लेना है, स्मोकिंग नहीं करना है, जंक फूड फास्ट फूड नहीं खाना है, ज़्यादा फ्राई नहीं खाना है, मीठा नहीं खाना है, मैदे से बनी चीज़ें नहीं खाना है और बाहर का खाना पीना भी नहीं करना है जब तक आप ये Chitrak Haritaki ले रहे हो तो। इसके अलावा आपको हेल्दी डाइट लेना है और एक हेल्दी लाइफस्टाइल रखिए और साथ में आप एक्सरसाइज करिए, थोड़ी बहुत एक्सरसाइज करिए, वॉकिंग करिए, पैदल चलिए और आप योगा भी कर सकते हैं। अगर आप ये करोगे तो आपको अच्छा और जल्दी रिजल्ट मिलेगा इस Chitrak Haritaki avaleha का। तो मेरा वीडियो इधर ही खत्म होता है और अगर आपको इस टाइप से और भी वीडियो देखना है हेल्थ और मेडिसिन से रिलेटेड, जो कि मैं डेली बनाते रहता हूं, तो आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब भी कर सकते हो अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो। तो वीडियो अच्छा लगे तो लाइक भी कर दीजिएगा। फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, जब तक आप बने रहिए और देखते रहिए आपके अपने चैनल में knowledge 4 care.